हाय दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का यूट्यूब चैनल Education Guruji पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रदेश में तृतीय श्रेणी शिक्षकों की भर्ती निकली है और रीट परीक्षा की अटकी आंसर की से जो उम्मीदें हैं वो सबकी टूटती हुई नजर आ रही है, क्योंकि प्रश्न पत्र का जो मामला है वो कोर्ट तक चला गया है और कोर्ट तक जाने के कारण ये भर्ती है वो विवादों से घिरी हुई है। पिछले महीने हुई रीट परीक्षा की आंसर की अटकाने से प्रदेश के 9 लाख से अधिक बेरोजगारों की नौकरी की उम्मीद टूटती जा रही है। बेरोजगारों को परीक्षा के बाद से आंसर की का इंतजार है, लेकिन राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड प्रशासन अब तक आंसर की जारी नहीं कर सका है। बोर्ड की ओर से तर्क दिया जा रहा है कि प्रश्न पत्र की गोपनीयता को लेकर मामला न्यायालय तक पहुंचा है, इस कारण आंसर की जारी नहीं की जा सकती। आंसर की जारी नहीं होने के कारण अभ्यर्थी अपने अंकों का आकलन सही तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि कई कोचिंग संस्थानों ने परीक्षा के दिन ही रीट परीक्षा की आंसर की जारी कर दी थी, इस कारण मामला न्यायालय तक पहुंचा। कई अभ्यर्थियों ने परीक्षा के बाद न्यायालय में याचिका दायर की। इसमें बताया कि परीक्षा से एक घंटे पहले प्रश्न पत्र कई अभ्यर्थियों के पास व्हाट्सएप पर पहुंच गया था। अभ्यर्थियों ने यह भी दावा किया कि जो प्रश्न पत्र अभ्यर्थियों के पास पहुंचा था वही प्रश्न पेपर में आई। रीट के जरिए होनी है शिक्षक भर्ती। प्रदेश में रीट परीक्षा के जरिए तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती होनी है। पहले इस भर्ती में बीस हज़ार पद थे, बाद में सरकार ने दोनों लेवलों के पदों की संख्या को बढ़ाकर पैंतीस हज़ार कर दी। पिछले दिनों इस भर्ती के पदों की संख्या को पचपन हज़ार तक बढ़ाने का भी ऐलान हुआ था। तो दोस्तों, जल्द ही आंसर की अगर जारी हो जाए तो काउंसलिंग का कार्यक्रम और रिजल्ट भी आना शुरू हो जाएंगे और जल्दी आपको नियुक्ति भी मिल जाएगी। आपका क्या विचार है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।